So hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Aqua beast. सो गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो कमेंट में हमारा एक भाई ने कमेंट किया था इस टॉपिक के बारे में। इधर आप देख सकते हैं, ये है वो। तो आप में से जितने भी मेरा व्यूअर्स है आ, सब कमेंट में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपको कौन से टॉपिक पे video चाहिए। आ, मेरे थंबनेल पे और मेरे video पे उसका नाम आएगा और उसके कमेंट पे बेस करके जो video बनाऊंगा उस पे उसका नाम ज़रूर आएगा। और हर कमेंट का मैं रिप्लाई करता भी हूँ, तो आपका प्रॉब्लम मुझे शेयर कर सकते हैं, मैं उस पर एक अलग टॉपिक का video बना दूँगा। तो आज इस भाई ने जो video किया है उस टॉपिक पे हम बात करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आज का हमारा टॉपिक है algae, how to get algae free aquarium. देखिए, algae free तो नहीं बोल सकते, थोड़ा मोड़ा algae आता ही है। algae बहुत टाइप्स का आता है, तो yellow algae, golden algae, green algae, बहुत टाइप का algae आता है। तो उन पे भी आ, अलग video बना दूंगा कि कितने टाइप का algae आता है, कैसे आ, उसको ठीक किया जाए। तो ये जो video है ये हर एक algae के लिए आ, आपका फ़ायदेमंद होगा। आपसे आपका जो algae होता है aquarium पे वो काफ़ी हद तक मतलब वो रिमूव हो जाएगा। कुछ चीज़ों का, उस चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, उस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे तो आपका algae free रहेगा aquarium. तो algae जो है वो एक aquarium कीपर के लिए बहुत ही मतलब एक आ, मुश्किल का एक चीज़ है, बहुत ही प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है algae को लेके कि स्टोन्स पे algae आ जाता है, ग्लासेस पे algae आ जाता है, हीटर्स पे, आ, सब कुछ एकदम algae से भर जाता है पूरा। आ, मेरा जैसा आप aquarium देख रहे हैं, कोई भी algae नहीं है, कुछ नहीं है, क्रिस्टल क्लियर एकदम वाटर है। ये क्रिस्टल क्लियर वाटर आप कैसे मेंटेन कर सकते दो महीना तीन महीना तक। आप जैसा कि देख सकते हैं मेरा एक छोटा सा पावर filtar है, इस पावर filtar से ही मेरा ये पूरा क्लीन रहता है। ना कोई एक्स्ट्रा कोई फ़िल्टर है, ना कुछ एक्स्ट्रा कुछ मैं यूज़ करता हूँ, बायोमीडिया जैसा कुछ भी यूज़ नहीं करता, फिर भी क्लीन रहता है। उसके ऊपर भी मैंने एक अलग टॉपिक पे video बना के अपलोड कर दिया है। इधर आई बटन पे आपको आ, वो video मिल जाएगा, आई बटन से क्लिक करके आप video देख सकते हैं। तो पहले बात करते हैं इस टॉपिक पे। तो algae को फ्री रखने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको जो हफ्ते में बोला था मैंने, जिसने भी मेरा वो video देखा कैसे क्रिस्टल क्लियर aquarium रख सकते, उधर भी मैंने बोला था कि हफ्ते में एक बार आपको aquarium जो है उसको, उसका पानी जो है थोड़ा एक बकेट तक, एक बाल्टी तक पानी आपको निकाल के बा, एक बाल्टी पानी आ, फिर से आपको पोर करना है, आ, उसको आ, filtar को निकाल के साफ़ करना है। कैसे करना है उसका पूरा आ, video आपको मिल जाएगा मेरे पिछले वाले video पे, उधर से आप देख लीजिएगा। थोड़ा बहुत आपको ध्यान रखना होगा और कुछ टॉपिक्स है उस पर भी आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ेगा।
जैसे कि मान के चलिए आपके पास बड़ा फ़िश है तो उसको कितना फूड दिन में चाहिए। कोई भी शॉप से आप फ़िश ले रहे हैं तो उसका फ़िश को कितने टाइम्स फीडिंग करना होगा, कितने टाइम कितने तक फीडिंग करना होगा, कितना मतलब क्वांटिटी में आपको खाना देना होगा, वो थोड़ा आ, सुन लीजिएगा, जान लीजिएगा, बहुत ज़रूरी है। क्योंकि फिशेस के पास उतना मतलब ये नहीं होता कि हाँ मेरा पेट भर चुका है, मुझे अब खाना बंद कर देना है। क्योंकि फ़िशेस को जितना भी आप खाना दोगे उसको पता नहीं चलेगा, उस वो खाता रहेगा। इससे क्या होगा, इससे आपको बहुत सारी प्रॉब्लम है। इससे दो मेनली प्रॉब्लम जो होता है, ज़्यादा फीडिंग के वजह से मछली जो फिशेस है वो मर जाता है, वो उल्टा हो जाता है कभी-कभी, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाता है। आ, जैसा ह्यूमंस के साथ मतलब इंसान के साथ होता है, ज़्यादा खाने से बॉडी में फ़ैट बन जाता है, ये सब कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, ऐसा भी फ़िश के साथ भी होता है, ज़्यादा खाने से उसको भी प्रॉब्लम होता है। तो वो फिशेस ज़्यादा खाएंगे तो गंदगी भी ज़्यादा होगा, अगर गंदगी ज़्यादा होगा उसके वजह से algae होगा, वो गंदगी से भी algae निकलता है, तो उसके लिए आपके ग्लास पे स्टोन्स पे जो है वो algae जमा होगा। algae एक और चीज़ के लिए आ, होता है, जो है हमारा ये लाइट्स, ये जो लाइट्स है इसके वजह से बहुत algae होता है। शायद आप सोचेंगे कि algae के लाइट्स के वजह से algae होता है, ये होता है भाई, होता है। मैं आ, जानता हूँ, थोड़ा बहुत नॉलेज है इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि ऐसे ही कुछ भी बोल दे रहा हूँ। लाइट्स के वजह से algae होता है। और मैंने आ, पिछला video या उससे पहले का video में बताया था कि कौन से aquarium में कितने दिन आ, कितना टाइम टाइम तक आप आ, लाइट्स को आ, ऑन रख सकते हैं। जैसे कि आप आ, जो Planted Aquarium है, Planted Aquarium में आपको डेली छः से आठ घंटा लाइट ऑन रखना होता है। छः से आठ घंटा आप सुबह रखिए, शाम को रखिए, रात को रखिए, मतलब रात को ही ज़्यादातर लोग प्रेफर करते हैं लाइट्स को ऑन रखने के। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी आ, आप जो देख रहे हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पूरा दिन एकदम Aquarium का सुबह उठते ही Aquarium का स्विच दे दिया और रात को सोने जाने से पहले स्विच ऑफ कर दिया। वैसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। जो Planted Aquarium है मैं बता दे रहा हूँ, Planted Aquarium में आपको छः से आठ घंटा आपको आ, जो लाइट्स है वो ऑन रखना पड़ेगा। आ, और लाइट्स वो आप अगर एलईडी ऐसा वाला यूज़ कर रहे, ऐसा वाला अगर एलईडी आपको शायद दिख नहीं रहा होगा, एलईडी बल्ब अगर यूज़ कर रहे तो नीचे का जो डिफ्यूज़र होता है, ये डिफ्यूज़र जो होता है, ये डिफ्यूज़र हटा दीजिएगा। और हटाने के बाद उधर नीचे कोई प्लास्टिक आ, मतलब ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक, कलरिंग नहीं, ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक जो होता है वो प्लास्टिक लगा के, रबर या सेलो टेप, ब्लैक टेप कुछ भी लगा के रखिएगा, ठीक है। वो आ, जो ये होता है मैं आपको दिखाता हूँ एक बार।
ये जो देखिए आप, मेरे पास एक एलईडी बल्ब है। आपको ये अगर Planted Aquarium में लगाते हो तो ये जो है ये आपको खोल के ऐसे बल्ब को लगाना है और इधर नीचे आपको एक प्लास्टिक लगा के ऊपर से टेप, ब्लैक टेप, रबर कुछ भी लगा के आप इसको लगा दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि ये जो है इसके वजह से algae आता है। ये जो डिफ्यूज़र है, ये डिफ्यूज़र और प्लांटेड जो Aquarium है, Planted Aquarium में क्या होता है, प्लांट्स को एक रोशनी चाहिए, मतलब एक पावर चाहिए वो ग्रो होने के लिए। लेकिन ये अगर डिफ्यूज़र रहेगा तो वो ग्रो नहीं हो पाएगा, क्योंकि उतना लाइट मतलब नहीं जा सकता नीचे तक, उतना उसको मतलब एनर्जी नहीं मिलता है लाइट से। जैसे बाहर जो प्लांट्स होता है वो सूरज के रोशनी से अपना एनर्जी जो है वो जितना भी उसको ग्रो होने के लिए जितना भी कुछ चाहिए वो वो सूरज के रोशनी से वो ले लेता है। और Aquarium में जो है वो लेता है आपका लाइट से। तो ये डिफ्यूज़र आएगा तो ये काम नहीं करेगा। तो डिफ्यूज़र हमेशा ऑन रखिए और लाइट्स को ऑन रखना है छः से आठ घंटे तक, ठीक है। तो छः से आठ घंटे तक आपको छः से आठ घंटे तक आपको लाइट्स ऑन रखना है Planted Aquarium में। और जो नॉर्मल ऐसा Aquarium है आर्टिफिशियल, इसको आर्टिफिशियल Aquarium बोलते हैं, आर्टिफिशियल decoration जो होता है उस पर आपको आठ से दस घंटे या ग्यारह घंटे, दस घंटे रखेंगे, दस घंटे के अंदर तक रखेंगे तो सही होगा। दस घंटे रखते हो तो आप बहुत सही होगा, algae बिल्कुल भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। और जो बहुत सारा ऐसे नॉर्मल Aquarium होता है जिसमें मतलब कुछ भी नहीं होता, एकदम खाली Aquarium होता है, सिर्फ फिशेस रहते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आप रख सकते हैं चौदह घंटा पंद्रह घंटा आप रख सकते हैं, उसका कोई दिक्कत नहीं है। तेरह से चौदह घंटा रख सकते हैं, पंद्रह घंटा मत रखिएगा, फिफ्टीन आवर्स तक मत रखिएगा, थर्टीन टू फोर्टीन आवर्स तक आप उसमें रख सकते हैं। अभी लाइट के वजह से और ये जो फिशेस का जो आ, सब वेस्ट होता है उसकी वजह से बहुत सारा algae तो जमा होता ही है। इसके अलावा बहुत सारा ऐसा रीज़न है, आ, बहुत लोग मेंटेन नहीं करते वाटर को, टाइम से टाइम टू टाइम आपका जो filtar, जो भी filtar आपका है आ, वो कैनिस्टर्ड हो बा या बायोमीडिया हो या फिर पावर filtar, एक्सटर्नल filtar जो भी हो, उसको साफ़ नहीं करते, पता नहीं क्यों। बहुत सारे मेरे दोस्त के पास है, मैं जाके बोलता हूँ फिर वो करते अरे कर भाई कर, क्यों नहीं कर रहा, दो मिनट का टाइम है, सिर्फ शोपीस के लिए शोपीस थोड़े रखे, उस पर भी जाने यार, उसको भी मतलब थोड़ा बहुत केयर की ज़रूरत है, थोड़ा बहुत क्या बहुत ही केयर केयर की ज़रूरत है इनको।
तो बस ये ये लाइट्स का ठीक रखिए, इसको ठीक ठाक पावर filtar को साफ़ कीजिए, कोई भी filtar है उसको टाइम टू टाइम साफ़ कीजिए, हफ्ते में एक बार या दो बार पानी कम कीजिए। और लाइट्स को पावर filtar जिसमें Planted Tank है, जो Planted Tank में सिक्स से एट आवर्स, जो ऐसे आर्टिफिशियल टैंक है उस पर एट टू टेन आवर्स, और जो नॉर्मल Aquarium है जिसमें कुछ भी डेकोरेशन नहीं किया जाता है उसमें आप टेन टू फोर्टीन आवर्स तक आप लाइट्स को ऑन रखिए, तो बहुत बढ़िया होगा फिशेस के लिए भी और आपके Aquarium के algae के लिए भी। कुछ कुछ algae होता है जो बहुत फ़ायदा होता है, उसके बारे में भी video आएगा, लेकिन वो मतलब algae जो है Aquarium के लिए अच्छा नहीं होता। वो algae किस तरह यूज़ करने से आपको Aquarium में फ़ायदा हो सकता है, फिशेस को फ़ायदा हो सकता है, उसके लिए भी अलग टॉपिक पे एक video बना दूंगा, नहीं तो video बहुत बड़ा हो जाएगा। जैसा कि पिछला video जो है क्रिस्टल क्लियर Aquarium का, वो 48 मिनट का video है। अगर video नहीं देखा तो प्लीज़ देख लीजिए। और पता नहीं video देखते लोग क्यों लाइक नहीं करते, लाइक करो भाई, video को लाइक करो, मुझे मोटिवेट मिलता है। और सब्सक्राइब करो चैनल को, फ्री है सब्सक्राइब, ऐसा नहीं कि सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन पे पैसा लगता है। सब्सक्राइब बटन सिर्फ क्लिक करो और सपोर्ट करो। एक क्रिएटर को पब्लिक का प्यार और सपोर्ट चाहिए, वैसा बाकी कुछ नहीं चाहिए। सपोर्ट बनाए रखो, कोई भी प्रॉब्लम हो, मुझसे कोई गलती हो, कुछ भी हो, कमेंट पे बताओ। मैं हर एक कमेंट पिक करता हूँ, हर एक कमेंट पे रिप्लाई जाता है। जैसा कि ये भाई ने जो जिसका कमेंट मैंने आज पिक किया, वो भाई जैसा मैंने बोला कमेंट किया, मैं पिक किया, उससे पहले भी आ, किसी ने कमेंट किया था, उसके ऊपर भी मैंने video लाया। जो जो प्रॉब्लम है आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हो Aquarium पे, वो प्रॉब्लम आप बताओ, मैं video बना दूंगा। और अगर Aquarium के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, दूसरा कोई पेट से, उसके बारे में बताओ। उसके बारे में अगर पूछोगे तो मुझे तो नहीं पता, लेकिन मैं video बना दूंगा जो उस प्रॉब्लम को लेके बता सकता है। ऐसा कोई उस पेट्स के जो एक्सपर्ट है, जो उसको अच्छी तरह रख सकता है, जिसके पास उस पेट्स का जो अच्छा नॉलेज है, उसके पास से मैं video मतलब उनका बना दूंगा और अपलोड कर दूंगा। मतलब मेरे कहने का मतलब यही है, आपका कोई भी कमेंट हो उसका सोल्यूशन आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। प्लीज़ सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को क्लिक करो, कुछ नहीं पता बस क्लिक कर दो, क्लिक हो जाना चाहिए बस। और सपोर्ट करो, ऐसे ही प्यार बनाए रखो। और बस यही है, ज़्यादा video बड़ा नहीं बनाऊंगा और कोई algae का कोई स्पेशल ये रीज़न नहीं है। आ, बस आ, लाइट्स को ठीक ठाक टाइम से ऑन रखो और उसको ठीक टाइम टाइम देख के एकदम ऑफ कर दो। जो फिशेस है उनको फीडिंग बढ़िया से करो, ऐसा नहीं ज़्यादा फीडिंग कर दोगे। मैं आ, जितना उनको ज़रूरत है फीडिंग का उतना ही फीडिंग करवाओ। ज़्यादा मछली को डाल दिया वो खा रहा है, ख़त्म हो गया, फिर से थोड़ा डाल के देखते खा रहा है कि नहीं। मैं जब पहले आ, पहले पहले जब आ, मैं Aquarium लाया था तब मेरे साथ भी ऐसा होता था कि थोड़ा मैंने फ़िश को मैंने फूड थोड़ा दे दिया, चलो वो तो ख़त्म हो गया, थोड़ा और डाल के देखते खाता है कि नहीं, फिर वो खाते थे, फिर चलो और देखते खाते कि नहीं, ऐसे करते करते पूरा मतलब Aquarium खाने से तो मतलब थोड़ा बहुत वेस्ट होता ही था और बाकी पूरा एकदम गंदा कर देता था Aquarium फ़िश, क्योंकि उनको पता नहीं है उनका पेट भर चुका है, ठीक है। उनके वजह से फ़िश मेरा पहले कभी मर चुका भी है फ़िश इस प्रॉब्लम की वजह से। आ, मैंने भी आ, इसके बारे में थोड़ा आ, ये किया, आ, थोड़ा स्टडी किया, फिर मुझे पता चला क्या होता है क्या नहीं होता है। आ, बहुत टाइम के बाद मुझे थोड़ा नॉलेज है, वही नॉलेज मैं आप लोगों से शेयर करने की कोशिश करता हूँ ताकि मुझे जो प्रॉब्लम फेस हुआ है, मैं जो प्रॉब्लम फेस किया हूँ Aquarium को लेके, वो प्रॉब्लम आप फेस ना करें। आपका फ़िश हेल्दी रहे, आपका Aquarium बिल्कुल क्लीन रहे, बस यही उम्मीद करूँगा। बस आज का video इतना ही। सब्सक्राइब नहीं आया तो आ, नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि कोई भी video अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और कमेंट पे बताइएगा आपको किस टॉपिक पे video चाहिए, उस कमेंट कमेंट को पिक करूँगा, वो मेरा थंबनेल पे भी होगा, video पे भी होगा आ, उसका नाम तो मैं दिखा भी दूँगा आ, किसने कमेंट किया। तो कमेंट करो और video को लाइक करो। तो चलिए ऐसे ही प्यार बनाए रखिए, आ, बस और कुछ नहीं चाहिए, प्यार और सपोर्ट चाहिए, बस सपोर्ट बनाए रखो। तो मिलते कहीं अगले मोड़ पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।